हमारे आयोवेट टीवी को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बढ़न को दबाईए और उसे दबाने के बाद बैल आइकन के बढ़न को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलर्ली मिलती रहें आज की इस हेल्थ वीडियो में हम चर्चा करेंगे तुलसी के ओश्थिये गुणों के बारे में अगर आप रोजाना सुबे तुलसी की एक पत्ती खाते हैं तो आपको कभी भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तो ज़्यादातर हिंदु परिवारों में तुलसी की पूजा की जाती हैं इसे सुक और कल्यान के तोर पर देखा जाता है लेकिन पुराणिक महतों से अलग तुलसी एक जानी मनी ओश्थी भी है इसका इस्तेमाल कई बिमारियों में किया जाता है सर्दी खासी से लेकर कई बड़ी और भेंकर बिमारियों में यह एक कारगर ओश्थी है आयुरवेद में तुलसी के पोदे के हर भाब को स्वास्ते के लिहाद से फायदे मन्द बताया गया है तुलसी की जड़, इसकी शाखाएं, पत्ती और बीज सभी का अपना-पना महतु है कई दवाईयों को बनाने में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है तो आईए जानते हैं तुलसी के ओश्थिय गुणों के बारे में श्वांस रोगों में तुलसी के पत्ते काले नमक के साथ सुपारी की तरह मुँ में रखने से बहुत जल्दी आराम मिलता है तुलसी की हरीपतियों को आग पर सेख कर नमक के साथ खाने से खांसी और गला बैटना ठीक हो जाता है तुलसी के पत्ते अद्रक और काली मिर्च से तयार की गई चाई पीने से सर्दी और जुखाम में अत्यांत फाइदा मिलता है तुलसी के नियमित सेवन से दमा और टीबी नहीं होता है क्योंकि तुलसी शरीर में बीमारी के लिए जो जिम्मेदार तत्व होते हैं उनको बढ़ने से रोकती है तुलसी वे अद्रक का रस एक एक चम्मच, शहद एक चम्मच, मुलेठी का चुन एक चम्मच, इन सब को मिला कर सुबे शाम चाटें ऐसा करने से आपको खासी में तुरंत फाइदा मिलता है क्योंकि ये खासी की अचूक दवा है तुलसी सोट के साथ सेवन करने से लगातार आने वाला बुखार भी ठीक हो जाता है तुलसी अद्रक मुलेठी इन सब को घोट कर शहद के साथ लेने से सरदी के बुखार में भी आराम मिलता है ओश्दिय गुणों से भरपूर तुलसी के रस में ठाई मोल ततु पाया जाता है जिससे त्वचा के रोगों में भी लाब होता है इसकी पतियों का रस निकाल कर बराबर मात्रा में निम्बू का रस मिला लीजिये और रात को चेहरे पर लगाएं इससे जाईया नहीं होती है और फुनसियां भी ठीक हो जाती है और चेहरे की रंगत में भी निखार आता है दाद, खुचली और त्वचा की अन्य समस्याओं में तुलसी के अर्क को परभावित जगय पर लगाने से कुछ ही दिनों में यह रोग ठीक हो जाता है सीर के दर्द में प्रात्यकाल और शाम को एक चुथाई चमच तुलसी के पत्तो का रस एक चमच शुद शैद के साथ रोज लेने से पंद्रा दिनों में यह रोग पूरी तरह से फीक हो जाता है तुलसी का रस आखों के दर्द रातरी अंधता जो समानते विटामिन ए की कमे से होता है उनके लिए भी तुलसी का रस काफी फाइदे मंद होता है आखों की जलन में तुलसी का अर्क बहुत कारगर है रात में रोजाना शामा तुलसी के अर्क को दो बूंद आखों में डालने से आखों की जलन की समस्या भी ठीक हो जाती है सर्दियों में तुलसी के दस पत्ते, पांच काली मिर्च और चार गिरी बदाम सब को पीस कर आदा गिलास पानी में एक चम्मच शैद के साथ लेने से सभी परकार के हिर्दे रोग ठीक हो जाते हैं तो दोस्तों ये थे तुलसी के ओश्दिय गुन